वीवर्स अर्थ पर अब इतने सारे डीमंस और क्रिएचर्स हो गए थे ना, जो नॉर्मल इंसानों को भी डीमंस में कन्वर्ट करते जा रहे थे। और अगर ऐसा ही चलता रहा तो सारे इंसान खत्म हो जाएँगे। लेकिन एक डीमन हंटर्स का ग्रुप उन खतरनाक क्रिएचर्स को रोकने की कोशिश करता है। पर अब तो उनके सामने दुनिया का सबसे बड़ा डीमन आ गया था, जो कि लगातार सभी जगहों को डिस्ट्रॉय करते जा रहा था। तो अब देखना है कि क्या वो हंटर्स अपनी ट्रेनिंग में सीखी गई टेक्निक का यूज़ करके उन क्रिएचर्स को रोक भी पाएँगे या फिर अर्थ पर उन डीमंस का कब्जा हो जाएगा। और हम सिर्फ़ देखेंगे नहीं, बल्कि उन हंटर्स की मदद करेंगे क्रिएचर्स को हराने में। कहानी की शुरुआत में हमें दो लड़कियाँ जंगल में भागती हुई दिखाई देती हैं और उनके पीछे तो बहुत ही खतरनाक डीमन पड़ा था, जो कि उन्हें लगातार मारने की कोशिश कर रहा था। वो दोनों लड़कियाँ तो एक पेड़ के नीचे जाकर छुप जाती हैं, लेकिन अब उस डीमन ने तो उनमें से एक लड़की को खा लिया था और अब बारी थी उस दूसरी लड़की की। उस भयानक डीमन को देखकर तो वो छोटी लड़की भागने लगती है और दूर कहीं जंगल में चली जाती है, लेकिन उस डीमन की स्पीड काफ़ी ज़्यादा थी, जिससे कि वो उस लड़की को आसानी से ढूंढ लेता है। लेकिन वो डीमन जैसे ही उस लड़की को मारने जा रहा था, तभी उसके सामने एक आदमी आ जाता है, जिसने उस डीमन को मारकर दूर ढकेल दिया था। दरअसल इस आदमी का नाम टेंशी है और वो एक डीमन हंटर होता है। टेंशी के दोनों भाई चैंग और मिंग भी एक डीमन हंटर्स थे, जो कि अर्थ पर पूरी तरीके से फैले हुए डीमंस को पकड़कर उन्हें मार देते थे, ताकि वो डीमन इंसानों को चोट न पहुँचा सके। और अब तीनों भाइयों ने उस डीमन को घेर लिया था, लेकिन अब वो डीमन तो अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से भागने लगा था। तब टेंशी और उसके दोनों भाई डीमंस का पीछा करने लगते हैं और अपनी बहुत ही अच्छी फाइटिंग स्किल्स का यूज़ करके उस डीमन को एक साथ मिलकर खत्म कर देते हैं। वहीं दूसरी तरफ़ वो लड़की भागते भागते एक खुले मैदान में आ जाती है। उस जगह पर तो एक बहुत ही बड़ा क्रिएचर होता है, जिसके साथ बहुत सारे डीमन हंटर्स लड़ रहे थे, लेकिन इतने बड़े क्रिएचर के सामने तो कोई भी टिक ही नहीं पा रहा था। उन सारे डीमन हंटर्स के फाइटिंग टेक्निक्स बड़े से क्रिएचर के सामने तो कुछ भी नहीं थी। वो क्रिएचर तो लगातार उन डीमन हंटर्स को मारता ही जा रहा था, पर तभी सही टाइम पर टेंशी अपने दोनों भाइयों के साथ वहाँ पर आ गया था और वहाँ पर तो उनके मास्टर काय भी मौजूद थे। टेंशी तो तुरंत उस बड़े से क्रिएचर पर हमला करने चला गया था। वो तो इतने बड़े क्रिएचर को काफ़ी डैमेज भी देता है, पर अब उस क्रिएचर ने अपने मुँह में से एक बहुत ही बड़ा आग का गोला फेंक दिया था, जो सीधा उसी लड़की की तरफ़ बढ़ रहा था, जो कुछ ही देर पहले उस मैदान में आकर छुपी थी। टेंशी उस लड़की को बचाने की बहुत कोशिश करता है, पर वो उस बड़े आग के गोले को रोक नहीं पाता और इसकी वजह से वहाँ पर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हो जाता है। अब तो मास्टर काय खुद ही उस मॉन्स्टर से लड़ने चले गए थे। वो तो उस क्रिएचर को मारते ही रहते हैं, पर अब उस क्रिएचर ने मास्टर काय के ऊपर अपना पैर रख दिया था, जिससे कि मास्टर काय को बहुत ही ज्यादा डैमेज होता है। इसीलिए अब सारे डीमन हंटर्स ने अपनी फुल पावर यूज़ करने का डिसीज़न लिया था और वो तो तेज़ी से जाकर उस क्रिएचर के ऊपर ब्लास्ट हो जा रहे थे, जिससे कि क्रिएचर बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो गया था और अब उसने अपना असली फॉर्म दिखा दिया था। टेंशी को तो तुरंत ये बात समझ गई थी कि उस क्रिएचर के मुँह में जो छोटा सा क्रिएचर है, वो उसकी कमज़ोरी हो सकती थी। इसीलिए टेंशी तुरंत उस क्रिएचर के पास जाकर उसके मुँह के अंदर से निकलने वाले दूसरे क्रिएचर को खत्म कर देता है, जिसकी वजह से अब वो बड़ा क्रिएचर भी मर गया था, जो कि ये क्रिएचर अर्थ पे आखिरी बचा हुआ था। तो अब टेंशी और बचे हुए डीमन हंटर्स के पास और कोई भी काम नहीं था।
इसीलिए अब वो सब डीमन हंटिंग छोड़कर एक नॉर्मल जिंदगी जीने का डिसाइड करते हैं। इस बात को तो अब कई साल बीत गए थे। टेंशी और उसके दोनों भाई तो फिशरमैन का काम करते थे, लेकिन उन लोगों ने ये सारी चीजें अपने लाइफ में कभी नहीं की थी, इसीलिए वो एक भी मछली को पकड़ नहीं पाते हैं। तो अब उन्हें खाली हाथ ही लौटना पड़ेगा। वहीं दूसरी तरफ कुछ गांव वाले बैठे हुए होते हैं। तभी उनका एक फ्रेंड उनके पीने के लिए अल्कोहल लेके आता है, जिससे कि एक अनजान औरत ने दिया था। लेकिन जब वो उस अल्कोहल को पीने के लिए एक बाउल में लेते हैं तब उसका कलर तो काफी अजीब लग रहा था, लेकिन तभी भी वो उस अल्कोहल के काफी मजे लेते हैं। जब टेंसी अपने भाइयों के साथ वहाँ से गुजर रहा होता है तब वो देखते हैं कि एक आदमी बेहोश पड़ा है और दूसरे लोग तो लिटरली उसका मांस खा रहे थे। तब रिवील होता है कि वो गांव वाले जिन्होंने वो अल्कोहल पिया था वो फिश डीमन में कन्वर्ट हो गए थे। उनका पूरा चेहरा तो एक खूंखार मछली जैसा हो गया था। उन दोनों डीमंस ने तो टेंशी और बाकी सभी पर हमला करना भी स्टार्ट कर दिया था, लेकिन टेंशी एक डीमन का सर पकड़ के उसे एकदम से मोड़ कर मार देता है। तो अब टेंशी के दोनों भाई कैसे शांत रहने वाले थे, वो दोनों भी मिलकर बचे हुए डीमंस को खत्म कर देते हैं। टेंशी को इस बात का अंदाजा तो हो गया था कि जरूर उनके अल्कोहल में कुछ अजीब तरीके का होगा, जिससे कि वो सब डीमंस में कन्वर्ट हो गए थे। इसी बात का पता लगाने के लिए वो तीनों भाई पास वाले गांव में चले जाते हैं। वो सब जब अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रहे होते हैं तभी उन्हें अपने ही जैसा एक डीमन हंटर मिलता है, जिसे कि बहुत ही ज्यादा चोट लगी थी। इसीलिए टेंशी और उसके दोनों भाई उस आदमी को लेकर पास ही वाले हॉस्पिटल में चले जाते हैं। वहाँ पर तो टेंशी लैला नाम की एक औरत से मिलता है। लैला ने तो टेंशी को देखते ही पहचान लिया था, क्योंकि लैला वही छोटी बच्ची थी जिसे कि कई सालों पहले टेंशी ने बचाया था। लेकिन टेंशी को तो ये बात बिल्कुल याद ही नहीं थी। अब वो घायल आदमी उन सभी को बताता है कि कुछ दिन पहले वो एक वाइन फैक्ट्री में जांच पड़ताल करने गया था, क्योंकि ये खबर थी कि उस जगह से बहुत सारे लोग गायब हो रहे हैं। पर जब वो वाइन फैक्ट्री के अंदर गया तभी उसके ऊपर अजीब टाइप के डीमंस ने हमला कर दिया था। लेकिन अब वो आदमी अपनी आखिरी सांसें गिन रहा था, जिसकी वजह से वो अगले सेकंड में ही मर जाता है। और अब टेंशी और बाकी सब अपना इन्वेस्टिगेशन करने के लिए उसी वाइन फैक्ट्री के अंदर आ जाते हैं। लेकिन उन्हें क्या पता था कि वाइन फैक्ट्री के ओनर ने वहाँ के सारे वर्कर्स को वही अल्कोहल पिलाना स्टार्ट कर दिया था, जिससे कि वो सभी लोग फिश डीमन में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो गए थे। यहाँ टेंशी और सभी लोग अपनी जांच पड़ताल स्टार्ट कर देते हैं। तभी उस कमरे से अचानक कोई भागता हुआ जाता है, जिसे पकड़ने के लिए सभी लोग उसके पीछे भागने लगे थे। लेकिन लिया पर अब उस फिश डीमन ने हमला कर दिया था, लेकिन टेंशी सही टाइम पर आकर उसे बचा लेता है। पर अब उसके सामने वही खतरनाक क्रिएचर आ गया था जो कि सालों पहले एकदम से लुप्त हो चुके थे। उस क्रिएचर ने तो टेंशी को बहुत ज्यादा मारा था और अपने पंजों के अंदर पकड़ लिया था। तभी लैला टेंशी को बचाने के लिए अपने असली डीमन फॉर्म में आ जाती है और लैला के पास तो फॉक्स डीमन की पावर थी, जिसकी वजह से वो उस क्रिएचर को मारकर दूर ढकेल देती है। वो क्रिएचर तो अपनी जान बचाकर भागने की कोशिश कर रहा था, पर तभी चैंग और मिंग उसे रोक लेते हैं और उसके बॉडी में तलवार घुसाकर उसे मार देते हैं। लेकिन अब टेंशी लैला से सवाल पूछने लगा था कि आखिर वो एक डीमन कैसे बन गई। तब लैला उसे बताती है कि कई सालों पहले जब वो उस बड़े से क्रिएचर की वजह से मर गई थी, तब जिस पानी के अंदर वो थी उसी पानी में मरे हुए क्रिएचर का खून बह गया था, जिससे कि लैला ज़िंदा हो गई और वो एक डीमन में कन्वर्ट हो गई। वो सारे लोग एक दूसरे से और बात करते तभी वहाँ पर गवर्नर के कुछ लोग आ जाते हैं, जो टेंशी और बाकी सभी को लेकर महल के अंदर आ गए थे। लेकिन वहाँ पर तो गवर्नर उन सभी से काफ़ी गुस्सा होता है, क्योंकि उन लोगों ने गाँव के एक छोटे से पार्ट को पूरा तहस नहस कर दिया था। इसीलिए गवर्नर उन तीनों को गाँव छोड़कर चले जाने के लिए कहता है। अब तो टेंशी और उसके भाइयों के पास बिल्कुल भी ऑप्शन नहीं था, इसीलिए वो लोग वहाँ से जाने का डिसाइड करते हैं। अब यहाँ ये बात पता चलती है कि गवर्नर जानबूझकर ऐसा नहीं कर रहा था, बल्कि वो एक आदमी की बात मान रहा था जिसने गवर्नर को जख्मी कर दिया था, और वो आदमी और कोई नहीं बल्कि मास्टर काय होते हैं। गवर्नर के पास तो एक बहुत ही डार्क सीक्रेट था। वो अपने महल के एक बहुत बड़ी गुफा में हमेशा कुछ लड़कियों को लेके जाता था और उन्हें एक सुरंग में फेंक देता था, जहाँ पर पहले से ही इंसानों के बहुत सारे कंकाल थे। और उस जगह पर गवर्नर ने एक अलग ही टाइप के डीमन को रखा था जो कि इंसानों को खाता था। दरअसल गवर्नर उस डीमन की मदद इसीलिए कर रहा था क्योंकि अगर वो डीमन और उनके सभी प्रजाति को ज़िंदा करने में कामयाब हुआ तो वो डीमन गवर्नर को अमर कर देगा। उस खतरनाक क्रिएचर डीमन ने तो उस ब्यूटीफुल लड़की को पूरा खा ही लिया था। यहाँ पर टेंशी कुछ जाँच पड़ताल करने के लिए गवर्नर के महल में आ जाता है। टेंशी तो उसी जगह पर पहुँच गया था जहाँ पर गवर्नर ने वो डीमन छुपा कर रखा था। पर इसके साथ साथ टेंशी को वहाँ पर एक बहुत ही प्राचीन स्टोन मिलता है जिससे कि सारे डीमंस को बहुत ज़्यादा पावर मिलती थी। यहाँ दूसरी तरफ़ पूरे गाँव वालों ने मिंग को जानबूझकर फंसाकर उसे मारना स्टार्ट कर दिया था और वो सब बहुत ही बेरहमी से मिंग को चाकू मारकर एकदम से खत्म कर देते हैं। जब उसका दूसरा भाई चैंग उस जगह पर पहुँचता है तब वो मिंग की बॉडी को ऊपर लटकता हुआ देखता है। चैंग तो तुरंत अपने छोटे भाई की मदद करने चला गया था, लेकिन उसे क्या पता था कि गाँव वाले उसका भी इंतज़ार ही कर रहे थे। वो सभी गाँव वाले छुपते हुए चैंग पर वार करना स्टार्ट कर देते हैं। चैंग तो उस हमले में बहुत ही ज़्यादा घायल हो जाता है और वो भी एकदम मरने की हालत में हो गया था। तभी उस जगह पर गवर्नर आ जाता है और ये रिवील होता है कि गाँव वालों ने ये सारी चीज़ें गवर्नर के कहने पर की थी। जब रात हो जाती है तब टेंशी गाँव में पहुँचता है और वो अपने दोनों भाइयों को ज़मीन पर गिरा हुआ देखकर एकदम से शौक हो जाता है। वो तो तुरंत उनके पास चला गया था, लेकिन चैंग की साँसें अभी भी चल रही थी। तो टेंशी कैसे भी करके चैंग को लेकर लैला के पास लेकर आ जाता है और लैला से रिक्वेस्ट करता है कि वो उसके भाई को कैसे भी करके ठीक कर दे। लैला के बहुत ही ज्यादा ट्राई करने के बाद भी वो चैंग को ठीक नहीं कर पा रही थी और अब टेंशी को पता था कि उसके भाई को सिर्फ़ एक ही आदमी ठीक कर सकता है। और अब टेंशी लैला के साथ निकल पड़ता है डीमन माउंटेन पर, जहाँ पर डीमन के साथ साथ डीमन हंटर्स भी रहते थे। टेंशी अपने मास्टर काय के पास पहुँच गया था और अपने भाई चैंग को ठीक करने की रिक्वेस्ट करने लगा था। लेकिन जब टेंशी मास्टर को ये बताता है कि उसे इस बारे में पहले से ही पता था कि वो गवर्नर के साथ मिलकर बहुत ही बुरा काम कर रहे हैं, क्योंकि वो पावरफुल स्टोन उसके मास्टर के पास ही था। ये बात सुनने के बाद तो मास्टर काय टेंशी पर लगातार हमला करना स्टार्ट कर देते हैं। दरअसल मास्टर काय उस स्टोन की पूरी पावर को यूज़ करना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने गवर्नर का फ़ायदा उठाया जिससे कि वो उससे काफी पैसे ले सके और अपनी फाइटिंग स्किल्स को स्टोन के मुताबिक बहुत ही अच्छा बना सके। लेकिन अब उस स्टोन ने मास्टर के ऊपर बहुत ही बुरा इफेक्ट डालना स्टार्ट कर दिया था, इसीलिए अब मास्टर खुद को ही मारना चाहते थे। जब टेंशी उल्टा मास्टर पर हमला करता है तभी मास्टर का अपना हथियार फेंक देते हैं, जिससे कि टेंशी की तलवार मास्टर के बॉडी में चली जाती है और वो तो तुरंत ही मर गए थे। यहाँ पर लैला चैंग को ठीक करने के लिए आ गई थी, लेकिन तभी उस जगह पर वो टेंटिकल वाला मॉन्स्टर आ गया था जो कि लगातार लैला पर हमला करना स्टार्ट कर देता है। लैला चैंग को बचाने के लिए अपने डीमन के फॉर्म में आ गई थी, लेकिन तभी भी वो उस क्रिएचर के सामने टिक ही नहीं पा रही थी और अब उस क्रिएचर ने लैला को काफी घायल कर दिया था। लेकिन वो टेंटिकल मॉन्स्टर लैला की बॉडी में घुसने के बजाय चैंग के बॉडी को कंट्रोल करना स्टार्ट कर देता है और अब वो मॉन्स्टर चैंग के बॉडी के अंदर था, जिसकी वजह से चैंग जिंदा हो जाता है और उसके शरीर में अजीब टाइप के चेंजेस स्टार्ट हो जाते हैं। चैंग तो अब बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो चुका था। जब टेंशी चैंग की मदद करने वहाँ पर पहुँचता है तब चैंग अपने हाथ से बहुत ही नुकीला टेंटिकल निकाल कर टेंशी के बॉडी में घुसा देता है। चैंग तभी वहाँ से भागता हुआ बाहर चला जाता है और एक माउंटेन का निकलता हुआ लावा यूज करके एक बहुत ही बड़े मॉन्स्टर में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि पूरा का पूरा गरम गरम लावा से बना था। अब चैंग पूरी तरीके से उस क्रिएचर के कंट्रोल में हो गया था। तब वो पास ही वाले गांव में जाने लगता है ताकि वो वहाँ के सारे लोगों को खत्म कर सके। उस मॉन्स्टर का साइज तो बहुत ही ज्यादा था। वो जैसे ही उस छोटे से गांव के पास पहुंचता है तब उस मॉन्स्टर ने अपने हाथ से बहुत सारे फायर बॉल गांव वालों पर फेंकना स्टार्ट कर दिया था, जिससे कि देखते ही देखते चारों तरफ तबाही हो गई थी। उस गांव के सैनिक अपनी रक्षा के लिए लगातार उस मॉन्स्टर के ऊपर एरो से हमला करते रहते हैं, लेकिन इतनी छोटी एरो का मॉन्स्टर पर कुछ भी असर नहीं होने वाला था। और अब तो वो बड़ा सा क्रिएचर गांव तक पहुंच भी गया था। उस जगह पर तो गवर्नर भी आ जाता है जो कि उस क्रिएचर को रुकने के लिए कह रहा था, लेकिन अब वो थोड़ी रुकने वाला था। उसने तो गांव वालों के साथ साथ गवर्नर को भी मारकर खत्म कर दिया था। और अब अगर उस बड़े से मॉन्स्टर को रोका नहीं गया तो वो इसी तरीके से सारे गांव को खत्म करता जाएगा। लेकिन लकीली टेंशी वहाँ पर आ जाता है और उस बड़े से क्रिएचर की तरफ बढ़ने लगता है। टेंशी तो तुरंत उस बड़े से मॉन्स्टर के बॉडी पे चला गया था और तब वो वहाँ पर चैंग को देखता है जो कि पूरी तरीके से उस मॉन्स्टर के बॉडी में धंसा हुआ था। वो चैंग को बचाने के लिए उसके पास जाता है, तभी उस मॉन्स्टर ने टेंशी को मारकर दूर ढकेल दिया था और सच में अब टेंशी को बहुत ही ज्यादा डैमेज हुआ था। लेकिन अब वहाँ पर बहुत सारे डीमन हंटर्स आ गए थे जो कि सालों से अलग अलग गाँवों में छुपे हुए थे। वो सब मिलकर उस मॉन्स्टर को रोकना स्टार्ट कर देते हैं और अपनी फाइटिंग टेक्निक्स यूज करके उस बड़े से मॉन्स्टर को मारते रहते हैं। वो सारे डीमन हंटर्स अपने लाइफ की सेक्रीफाइस करके लगातार उस क्रिएचर के ऊपर जाकर ब्लास्ट हो जा रहे थे। यहाँ दूसरी तरफ टेंशी अभी तक बेहोश होता है, लेकिन तभी उसके बॉडी पर एक फूल का टुकड़ा आकर गिर जाता है, जिससे कि टेंशी को बहुत ही ज्यादा पावर मिल गई थी। और ये पावर और किसी की नहीं बल्कि लिया की थी। उसने अपनी जान की कुर्बानी देकर सारी पावर्स टेंशी के बॉडी में डाल दी थी, जिससे कि अब टेंशी काफी फास्ट हो गया था। तो वो उस क्रिएचर को मारने उसके पास चले जाता है। क्रिएचर ने तो टेंशी पर हमला करना स्टार्ट भी कर दिया था, पर टेंशी उसके वार से कैसे भी बचता हुआ उस क्रिएचर को बहुत ही ज्यादा डैमेज देता है। टेंशी ने उस क्रिएचर के पैरों पर हमला करके उसे जमीन पर तेजी से गिरा दिया था, जिससे कि अब वो चल नहीं सकता था और गांव वाले पूरी तरीके से सेफ थे। अब तो टेंशी अपने भाई चैंग के पास आ गया था जो कि पूरी तरीके से उस क्रिएचर के बॉडी से जुड़ गया था। टेंशी चैंग को वहाँ से निकालने की कोशिश भी करता है, पर ये अब नामुमकिन था, क्योंकि उस क्रिएचर के छोटे छोटे टेंटिकल्स चैंग के पूरे बॉडी में घुस गए थे। इसीलिए चैंग अपने बड़े भाई टेंशी को कहता है कि वो उसे पूरी तरीके से खत्म कर दे, क्योंकि यही एक रास्ता था उस क्रिएचर को रोकने का। टेंशी तो ये बिल्कुल करना ही नहीं चाहता था, लेकिन उनके पास और कोई भी रास्ता ही नहीं था। इसीलिए अब टेंशी ने अपनी तलवार की मदद से चैंग को पूरी तरीके से खत्म कर दिया था और उसी के साथ वो बड़ा सा क्रिएचर भी खत्म हो जाता है। सभी गाँव वाले बहुत ही ज्यादा खुश हो गए थे क्योंकि टेंशी ने उन लोगों को बचा लिया था। लेकिन टेंशी को भी पता है कि ये सारी चीजें होने के लिए उसने अपने पूरे चाहने वाले को खो दिया था। और इसी के साथ हमारी ये स्टोरी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये कहानी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि सच में इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज ढूंढ कर लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी या।